हे हाय गाइस कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. So guys आज की वीडियो में मैं आपको ज़िप लगाना बताऊंगी, वो भी फ्रॉक सूट में। तो फ्रॉक सूट में ज़िप लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है नॉर्मल सूट के अकॉर्डिंग। तो देर ना करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ज़िप लगाने के लिए आपको सूट की मैचिंग ज़िप ले लेनी है एंड सूट के बिल्कुल सेंटर में हम कट लगाएंगे, तो उसके लिए आपको सूट को फोल्ड कर लेना है। जॉइंट को बिल्कुल जॉइंट के पास ही आपको रख के दो तीन पिन लगा लेना है और देख लीजिए इस तरह से हम गले को अपने साइड कर लेंगे। इसके बाद आपको गले के नीचे से ज़िप का लंबाई ले लेना है, जितना आप ज़िप लगाना चाहते हैं। तो इस जॉइंट से हम दो इंच नीचे ही ज़िप लगाएंगे। तो सेवन इंच पे हम निशान लगा के फैब्रिक को सेवन इंच तक आपको कट कर देना है। जब भी आप फ्रॉक सूट में ज़िप लगाते हैं तो इस जॉइंट से आपको दो इंच नीचे ही ज़िप लगाना है, क्योंकि जॉइंट के पास ही हम सूट को अच्छी तरह से फिटिंग लगाते हैं। तो चैन लगने के बाद आपको सूट को खोलने और पहनने में दिक्कत नहीं होगा, तो इसलिए हम इस तरह से जॉइंट से दो इंच नीचे आपको फैब्रिक को कट कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी जो फैब्रिक है वो बहुत अच्छी तरह से कटिंग हो गई है बिल्कुल सेंटर में।
के बाद
देख लीजिए ये मेरी अस्तर वाली सूट है, तो कटिंग के पास ही आपको एक सिलाई लगा के अस्तर और मेन फैब्रिक को आपको जॉइंट कर लेना है।
हम
सूट में जॉइंट करने के लिए पट्टी तैयार करेंगे, तो पट्टी का चौड़ाई हमारा रहेगा थ्री इंच एंड लंबाई हम नाइन इंच ले लेंगे इस तरह से, क्योंकि सेवन इंच का हमारा चैन रहेगा तो दो इंच आपको पट्टी को लंबा ले लेना है।
बाद
पट्टी के दोनों लंबाई साइड से आपको सिंगल फोल्ड लगा के सिलाई लगा देना है इस तरह से। तो ये सिलाई हम सिर्फ लंबाई साइड से लगाते हैं। इसके बाद पट्टी को एक बार फोल्ड करके आपको अपने ज़िप के लंबाई के अकॉर्डिंग कटिंग लगा लेना है। तो मेरा ज़िप का लंबाई रहेगा सेवन इंच। सेवन इंच तक निशान लगा के पट्टी के बिल्कुल सेंटर में आपको कटिंग लगा लेना है।
इस
इसके बाद आपको इस पट्टी को सूट के साथ जॉइंट करना है। तो उसके लिए देख लीजिए कि सूट हमारा सीधा है, इसके ऊपर से हम पट्टी को उल्टा रख लेंगे एंड दोनों कॉर्नर को एक साथ रख के पिन लगा लेना है। इसके बाद आपको इस तरह से स्ट्रेट सिलाई दे देना है एंड लास्ट में कॉर्नर के पास आपको दो लाइन का स्क्वायर शेप देना है। देख लीजिए इस तरह से हम दो सिलाई दे देंगे। इसके बाद आपको फिर से सिंपली स्ट्रेट सिलाई दे देना है। इसके बाद दोनों कॉर्नर के पास आपको छोटे-छोटे दो कट लगा देना है और ये कट आपको सिलाई के अंदर ही लगाना है इस तरह से। कट लगाने के बाद पट्टी को हम दूसरे साइड फ्लिप करके पूरे पट्टी में आपको कच्चा सिलाई लगा देना है।
तो पूरे पट्टी में हमने अच्छी तरह से कच्चा सिलाई लगा दी है। इसके बाद देख लीजिए कि दोनों जॉइंट को आपको एक साथ रखना है। इसके बाद आपको ज़िप अटैच करना है। तो उसके लिए देख लीजिए ज़िप को हम सीधा रखेंगे एंड सीधे तरफ़ से ही कट के बिल्कुल सेंटर में आपको ज़िप को अंदर रख लेना है इस तरह से। यहाँ पे आपको दो तीन पिन से सिक्योर कर लेना है। पिन्स के जगह पे आप कच्चा सिलाई से भी इसे सिक्योर कर सकते हैं। तो इस तरह से देख लीजिए हमने यहाँ पे पिन्स लगा दी हैं। एंड इसके बाद आपको चैन को इस तरह से खोल लेना है। अब हम यहाँ पे अपने फैब्रिक को चैन के साथ अटैच कर लेंगे। तो इस तरह से देख लीजिए, बिल्कुल चैन के बगल में आपको फैब्रिक को रख के सिलाई लगा देना है। फिर से हम चैन को थोड़ा सा और खोल के फैब्रिक को एडजस्ट करके आपको सिलाई लगा देना है। एंड लास्ट में आपको फुट पट्टी को उठा के और चैन को बंद कर लेना है, देख लीजिए। इसके बाद हम सिलाई लगा देंगे इसी तरह से। लास्ट का जो सिलाई रहेगा हमारा, वहाँ पे आपको दो तीन सिलाई से अच्छी तरह से चैन को लॉक कर लेना है। इस तरह से देख लीजिए, हम दो तीन सिलाई से लॉक कर लेंगे। इसके बाद फिर से आपको नॉर्मली स्ट्रेट सिलाई दे देना है पूरे फैब्रिक में। इसके बाद यहाँ पे देख लीजिए कि हमारी जो चैन है वो बहुत अच्छी तरह से अटैच हो गई है और दोनों जॉइंट भी हमारा बिल्कुल इक्वल आया है। अभी फ़िलहाल आपको एक्स्ट्रा चैन को कट नहीं करना है, गला पट्टी लगाने के बाद ही आप एक्स्ट्रा चैन को कट करें। तो यहाँ पे हमने गला पट्टी भी बहुत अच्छी तरह से अटैच कर लिया है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो please like, share and subscribe कीजिएगा। एंड मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।